नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। और जैसे कि कल मैंने आप लोगों को वीडियो दिया था, वीडियो में काफ़ी सारे स्टॉक्स के ऊपर हमने डिस्कस किए थे। और जैसे कि आज मार्केट में काफ़ी अच्छा पैसा सबको बना होगा, जो जो लेवल्स दिए थे वो सारे लेवल्स आपको अचीव होते हुए देखने को मिला है। उसके साथ साथ मैंने शायद 9:15 के आसपास में यूट्यूब लाइव आया था और आपको यूट्यूब लाइव में थोड़ा निफ्टी बैंक निफ्टी की भी हम लोग एनालिसिस किए थे। और अगर आप लोग चाहते हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। आज से 10:05 से हम लोग यूट्यूब लाइव जाएंगे, तो आप लोग 10:05 से आप लोग एक घंटा जो भी है हम लोग यूट्यूब लाइव में रहेंगे। तो <clears throat> वहाँ पर आप लोग चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पर आपको एक एनालिसिस मिलेगा। निफ्टी बैंक निफ्टी के ऊपर हम लोग एनालिसिस करते हैं। उसके साथ साथ कोई भी स्टॉक की डिटेल्स अगर आपको चाहिए होगा, कोई भी स्टॉक्स हो तो उसके रिगार्डिंग अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए तो आप लोग यूट्यूब लाइव ज्वाइन कर सकते हो। एनीवे, हम लोग डायरेक्टली चलते हैं कल के लिए। कल कौन से लेवल पर आप स्टॉक्स को ट्रेड कर सकते हो, सपोर्ट क्या है, रेजिस्टेंस क्या है, वो हम लोग यहाँ पर देखेंगे। वीडियो को शुरू में आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप वीडियो को स्किप करने वाले हो तो स्किप मत करिए। 10-12 मिनट का वीडियो है, ज़्यादा नहीं। अगर आप 10 मिनट देते हो तो हो सकता है आपको उस 10 मिनट के बदले काफ़ी अच्छा पैसा कमाने का मौका मिलेगा। मेरा आपसे यही निवेदन है कि आप वीडियो को स्किप मत करिए, थोड़ा सब्र करके वीडियो को कंटिन्यू करके देखिएगा। और अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे चल के आपको काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिलने वाला है। चलिए कल के लिए पहला स्टॉक देखेंगे DLF। और DLF के ऊपर क्या लेवल से पहले सपोर्ट पे चलते हैं। सपोर्ट रहेगा 326.70 पैसा, जैसे जहाँ पे क्लोजिंग दिया है थोड़ा उसके नीचे 326.70 पैसा के नीचे अगर चलता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 323, दूसरा रहेगा 319.15 पैसा, तीसरा 313.60 पैसा, यहाँ तक भी हो सकता है। याद रखिए 326.70 पैसा के नीचे अगर सस्टेन करता है सेल कर सकते हो 323, दूसरा रहेगा 319.15 पैसा, तीसरा टारगेट रहेगा 313.60 पैसा। और अगर रेजिस्टेंस की बात कहूँ, रेजिस्टेंस आपका रहेगा 330 रुपीज़ 45 पैसा। जैसे ही 330.45 पैसे के ऊपर चलता है आपका पहला टारगेट रहेगा 133.55 पैसा। और 133.55 पैसे के ऊपर चलता है तो आपको यहाँ पे और एक टारगेट देखने को मिलेगा करीबन 339 के आसपास। 339 के ऊपर भी चलता है तो 343.55 पैसा। याद रखिए अगर DLF 330 rupees 45 पैसे के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाय कर सकते हो पहला टारगेट रहेगा 334.55 पैसा, दूसरा रहेगा 339, तीसरा रहेगा 343.55 पैसा। गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस है मैं आपको क्लियरली बता रहा हूँ, ध्यान से आप लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस नोट कर लीजिए और कल मार्केट में इन्हीं लेवल्स के ऊपर आप ट्रेड कर सकते हो। अगर किसी को भी अगर Free Telegram Channel पर ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे मैंने उसका लिंक दे दिया हूँ, चेक करके ज्वाइन कर सकते हो। Free Telegram Channel पर काफ़ी अच्छे स्टॉक्स के डिटेल्स में देता हूँ। आज मैंने PVR short करवाया था, निफ्टी के ऊपर मैंने ऑप्शन के ऊपर भी थोड़ा ट्रेड दिया था। थोड़ा बहुत ट्रेड आपको वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल जाता है। अगर आप चाहते हो तो थोड़ा बहुत फ्री ऑफ कॉस्ट में अगर पैसा कमाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम का लिंक है, आप लोग जाके ज्वाइन कर सकते हो वहाँ पर। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा Tata Motors. Tata Motors के ऊपर थोड़ा देखेंगे और जैसे कि टाटा मोटर्स हम प्लान किए थे, अगर सपोर्ट के नीचे रहता है तो उसके ऊपर नीचे हम लोग सेल कर सकते हैं, बट काफ़ी नीचे ओपन हो गया, उसके बाद ऊपर चला गया। एनीवे इसलिए मैं आपको बोलता हूँ जो भी लेवल्स मैं आपको बताता हूँ वो उन्हीं लेवल्स के ऊपर आप लोग ट्रेड करो, तब जाके आप पैसा कमा सकते हो। टाटा मोटर्स का सपोर्ट हम लोग थोड़ा भी देखेंगे। सपोर्ट रहेगा 429.25 पैसा, 429.25 पैसा का सपोर्ट रहेगा। 429.25 पैसे के नीचे अगर सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 424.60 पैसा, 424.60 के नीचे जाता है 421.40 पैसा। याद रखिए अगर टाटा मोटर्स 429.25 पैसे के नीचे सस्टेन करता है आप लोग सेल कर लीजिए। पहला टारगेट रहेगा 424.60 पैसा, 421.40 पैसा। रेजिस्टेंस रहेगा 433.95 पैसा और 433.95 पैसे के ऊपर जैसे ही सस्टेन करता है आप लोग बाई कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 439.60 पैसा, 439.60 के ऊपर 445। याद रखिए 433.95 के ऊपर अगर टाटा मोटर्स चला जाता है तब बाई कर सकते हो 439.60 और 445। तो जो भी है लेवल्स आपको मैं बता रहा हूँ, खास करके आप लोग लेवल्स को नोट करके कल मार्केट में उस हिसाब से ट्रेड करिए। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा अशोक लेलैंड। देखिए अशोक लेलैंड मैंने जो आपको जो सपोर्ट बताया था उसी सपोर्ट के ऊपर बार बार ये ट्रेड हो रहा है। तो ये जो लेवल्स अगर, क्योंकि मार्केट अगर कभी भी नीचे आना होता है तो तेज़ी से, काफ़ी तेज़ी से मार्केट को नीचे आना चाहिए, बट मुझे लगता है कहीं ना कहीं अशोक लेलैंड आपका ऊपर जाने के मूड में अभी है। तो हम लोग अभी इंट्राडे के हिसाब से ट्रेड कर लीजिएगा और मैं लॉन्ग टर्म के लिए नहीं बताऊँगा क्योंकि काफ़ी ऊपर है, 140 के आसपास अभी है। जब टाटा अशोक लेलैंड 105 से लेकर 1010 के आसपास था, अगर उस वक्त आप लोग ले लेते तो उसी टाइम आपको काफ़ी अच्छा टारगेट मिल जाता।
चलिए चलते हैं थोड़ा और सपोर्ट के ऊपर। सपोर्ट आपका रहेगा अशोक लेलैंड का 137.90 पैसा। जैसे 137.90 के ऊपर चलता है आप लोग बाय कर सकते हो, पहला सॉरी सेल कर सकते हो, उसके नीचे सस्टेन करता है तो पहला टारगेट रहेगा 136.20 पैसा। और जैसे ही 136.20 पैसा के नीचे चला जाता है 135.40 और 135.40 के नीचे 132.95 पैसा। याद रखिए 137.90 के नीचे 136.20, 135.40, 132.95 यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेंगे। अगर रेजिस्टेंस की बात कहूँ 139.60 का रेजिस्टेंस है। जैसे ही 139.60 के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 141.45 पैसा और उसके ऊपर चलता है 143, 143 के ऊपर 145.25 पैसा यहाँ तक रहेगा। ध्यान रखिए 139.60 के ऊपर अगर चलता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 141.45 पैसा। अगर उसके ऊपर भी चलता है 143, अगर उसके ऊपर भी चलता है 145.25 पैसा। गाइस अगर आपको मेरा वीडियो आपको पसंद आता है, अगर आपको लगता है कि इन लेवल्स के ऊपर आप ट्रेड करके पैसा कमा रहे हो, तो जितने लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं मैं उनको निवेदन करना चाहता हूं तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए सो that मैं कुछ अगर वीडियो अपलोड करता हूं तो आप लोग को वहां पर पता चले और आप लोग उसी हिसाब से मार्केट में ट्रेड कर सकते हो। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। जाने से पहले इतना ज़रूर कहना चाहता हूँ, अगर आप लोग चाहो तो Free Telegram Channel में ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पर इंट्राडे में मैं कुछ लेवल्स प्रोवाइड करता हूँ लाइव मार्केट में। तो उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन पे डाल दिया हूँ, आप जाके चेक करके ज्वाइन कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा State Bank of India, SBI के ऊपर भी थोड़ा बहुत हम लोग अभी लेवल्स देखेंगे। चलो SBI का सपोर्ट हम लोग पहले देखते हैं, सपोर्ट कहाँ पर है। सपोर्ट रहेगा 461, 461 के नीचे अगर State Bank of India sustain करता है तभी आप लोग सेल कर सकते हो। बट ये जैसे ऊपर क्लोज हुआ है, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो भी सपोर्ट हमने प्रीवियस डे में प्लान किया था तो उसको रेस्पेक्ट करते हुए इसने उसे आसपास क्लोज किया है। मुझे नहीं लगता कि 461 के नीचे सस्टेन करता है। अगर करता है तब आप सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 456.40 50 पैसा, 456.50 के नीचे 452। याद रखिए 461 के नीचे अगर सस्टेन करता है सेल कर लीजिएगा 456.50, 452 यहाँ तक आपको टारगेट रहेंगे। अगर रेजिस्टेंस की बात कहूँ 465.60 पैसा का रेजिस्टेंस रहेगा। जैसे ही 465.60 के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 470.55 पैसा और उसके ऊपर चलता है 475.50 और नेक्स्ट टारगेट आपका रहेगा 482 के आसपास। आपको यहाँ पर और एक टारगेट देखने को मिलेगा जो कि 483.70 पैसा है। तो ध्यान रखिएगा, अगर चलता है 465.60 के ऊपर तो आप 470.85, 475.50, 470, 480 का टारगेट आप ले सकते हो। 480 के आसपास भी जा सकता है। 480 के ऊपर अगर चलता है तो 483.50 और 65 के आसपास आपको यहाँ पर 483.70 के आसपास आपको नेक्स्ट टारगेट देखने को मिलेगा। तो गाइस जो भी सपोर्ट रजिस्टेंस दे रहा हूँ, अगर आपको पसंद आता है चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा टाटा स्टील। टाटा स्टील के ऊपर भी थोड़ा बहुत हम लोग अभी देखेंगे। जैसे कि टाटा स्टील हमने कल क्या प्लान किया था टाटा स्टील का। अगर टाटा स्टील सपोर्ट के नीचे सस्टेन करता है, अगर 1065 के नीचे सस्टेन करता है हम लोग सेल करेंगे। <coughs> सॉरी 1053 और 1037 दो टारगेट रहेगा। 1065 के आसपास यानी कि 1065 में ही इसने ओपन हुआ, 63 64 के आसपास ओपन हुआ, थोड़ा ऊपर आया, उसके बाद तुरंत नीचे चला गया 1053 हिट करके 1049 का उसने लो लगाया। एनीवे जितने लोगों ने वहाँ से बाई किया होगा, क्योंकि ये सपोर्ट जो है जब मार्केट नीचे जाता है तो ये उसके लिए रेजिस्टेंस बनता है। इसीलिए आपको मैं बोलता हूँ अगर आप लोग लेवल्स के ऊपर ट्रेड करना सीखना चाहते हो तो आप लोग ट्रेनिंग सेशन ज्वाइन कर लीजिए, बेटर रहेगा। छोटा सा अमाउंट है, ज़्यादा बड़ा अमाउंट भी नहीं है, क्योंकि आप लोग को सीखने की ज़रूरत है। मार्केट में आपको हर वक्त कोई भी सपोर्ट नहीं करेगा, तो इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ खुद के लिए आप खुद एक एडवाइज़र बनिए, दूसरे किसी से कोई भी ट्रेड लेने की ज़रूरत नहीं है। आगे चल के आपको मेरे यूट्यूब की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा अगर आप लोग ट्रेनिंग प्रोग्राम ज्वाइन करते हो, अगर आप सीखते हो तो। क्योंकि ऑफलाइन क्लासेस आपको <clears throat> मैंने देने की बात नहीं बोल रहा हूँ, ऑफलाइन क्लासेस में आपको ज़्यादा पैसा लगता है। ऑनलाइन क्लासेस में अगर आपको डाउट अगर होता है तो डायरेक्टली आप लोग वहाँ पर स्क्रीन शेयर करके आप लोग डाउट क्लियर कर सकते हो। इसीलिए आपको मैं बोलता हूँ कि आप लोग को कैसे लेवल्स के ऊपर काम करना है, कैसे आपको लेवल्स फाइंड आउट करना है, ये सारा चीज़ मैं आपको वहाँ पर सिखाता हूँ। अगर आप ऑप्शंस के ऊपर ट्रेड करते हो वो सारा चीज़ हम लोग वहाँ पर एनालिसिस करते हैं, स्ट्रैटेजीज वगैरह भी सिखाएंगे आपको। एनीवे हम लोग चलते हैं डायरेक्टली <clears throat> Tata steel के ऊपर। टाटा स्टील कहाँ पर आप ट्रेड कर सकते हो? टाटा स्टील का सपोर्ट रहेगा 1066। याद रखिए 1066 काफ़ी नीचे है, फिर भी मैं आपको सपोर्ट के तौर पर बता दे रहा हूँ। 1066 के नीचे अगर सस्टेन करता है टाटा स्टील आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 1049, 1049.20 पैसा के नीचे चलता है 1037। याद रखिए 1066 के नीचे चलता है, सेल कर लीजिएगा। पहला टारगेट रहेगा 1049.20 पैसा और दूसरा टारगेट रहेगा 1037।
और रेजिस्टेंस रहेगा आपका 1082.90 पैसा। जैसे ही 1082.90 पैसा के ऊपर चलता है बाई कर लीजिएगा। 1092.80, 1104, 1150 यहाँ तक आपको टारगेट रहेंगे। दोबारा बता देता हूँ, 1082.90 पैसा के ऊपर चलता है बाई करिए। 1092.80, 1104, 1115 यहाँ तक आपको टारगेट रहेंगे। I hope guys video पसंद आया होगा। सारे लेवल्स बता दिया हूँ, सपोर्ट रेजिस्टेंस लिख लीजिएगा और कल मार्केट में उन्हीं लेवल्स के ऊपर ट्रेड करेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।